करेंगे तो किंगधिने का अव्च रिए कर अपकोड़ा वेशुस ओग अवर भालिबल्ट ओम इद्सकर से हुआ आर्की बैक्टिरिया, यू बैक्टिरिया, साइनो बैक्टिरिया, एंड माइकोप्लाज आपक्ची विवित्ता के आधार पर अमनी जगत मौनेरापू चार समुहों में वजित किया है, उसमें फ़स्ट है अपना आर्की बैक्टिरिया, यू बैक्टिरिया और प्राचीन जीवान होते हैं, वो आधिकाली आधिकाल से ही पाय जाते हैं, इन्हीं प्रिम्टेव माइक्रो और्गिनिदम में यह कह लाते हैं, जबसे हमारी प्रफी पर जीवों की उतपत्ती की सुर्वार देए, उस समय से यह हमारे प्रक्ति पर पाई जाथे इस दिन्स पहोते प्राजीन जीवां 성्वां एंट वेक्टिरिया इसे कथन आवासों में ile पाई जाते जहां अन्य कोई भी जी आसानी से जीवितर नहीं रह सकता तीज बैक्टिर्या फाउंड रेक्टर प्लेशेज वेरी डिफिकल्ट हेविटार्ट एंड एंड एंवायर्मेंट वेर नो एनी लिए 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 लाइवर इजी अब पूंपूंसी कठे नावा से जांपर पाइजा तो किस नाम से जाना जाता है जैसे माली जी पहुत अत्तिक लवणी जल में पाई जा सकते हैं हाईडी साल्ट वार्टर में अत्तिक लवणी है जल में पाई जाती है तो इनको बला जाता है हेलो फी असे डिग्री से भी अधिक ताप्माल पर गर्म जर्नों में ये जीवानु जीवित रहते हैं गरम धरनों में पाई जाते हैं, उनको पुने रता हैं थर्म अचिड़ फिल्स थर्मो यहां कि जब घरने चे उते हैं तो गंधक की उपस्तिती की वाइज होते हैं, तो इसलिए वह सल्फूरिक एसट की एंवर्यमेंट पर एलिक वैसे इन वो थर्मो अचिड़ के नाम से जाना जाता है को तिसरा हे नवा हम मैं कच फीट्रों में पाई जाते हैं बहुत जाना दलडली छिट्रों में जी माणों पाय जाते हैं और साथ में Scottish की आंत्र में वड़ी आंत्र में पाद पाई जाते हैं और जो गूर होदा है उसका अफगटन करते हैं और डाए इसलिए इनको मेत्रोजन के नाम से भी जाना जाता है इस बैक्टिरिया आल्सो प्रेजेंट इन्दा रूमेन ओप पाउज एंड बाफैलो एंड डिग्रेंड या डिकंपोज और दंग एंड प्रोडूज मीथियन गैस सो तीज आर आल्सो पाइड मैथेन ओ जन्स इसके रावा आपको बतादेश में आर्की बैक्टिरिया की जो कुछ का विक्ति की जो सरचना होती है वो अन्य जीवानों से अधिक भेश्टियों और इस अधिन प्रत्कूल दसाओं में आसानी से जीवित रह सकते हैं ता सेलवाल ऑफ बैक्टिरिया इस डिफर्व फ्रों अधर बैक्टिरिया दू दिफर्व प्रों अधर बैक्टिरिया दू दिस देखेर लुग इजीली इन वेरी डिफीकल्ट एबिटाट सेकर्ट एफना सक्टन एफना कि इसको जिवानू सत्य जिवानू या आध्रिक जिवानू के नाम से भी जाना आता है इनकी क्या विस्टा होती हैं को हम जालेगे इतनी भी यह यू केरियोटिक हैं अन्या सत्य जिवानू है इन जीवानूं की चारों ओर कुछिता बित्ती पाई जाती है और गमन युद्ध अंग जैसे की कसाब तथा पक्छमाब पाई जाती है Around the bacteria a rigid cell wall is present and also present cilia and flagella for locomotion सेकंड है इस बैक्टिरिया और सिंगल सेल सिंगल सेल प्रोकेरियोटिक यह एक कोश्किये ब्रोकेरियोटिक जी होती है और इसमें औप जीविद्ध होरी जिल्ली युक्त कोशी कांग नहीं पाया जाता प्रवीट वेक्टिरिया एव नॉट एडवल मेंब्रेनस सेल और ये नहीं पाया जाता क्योंकि साथ के तरफ इसमें अबाब होता है अज़र बात कि पोशन की करें तो पोशन के आधार पर ये स्वेंपोसी के अपना बोजन स्वेंपी बना लेते क्योंकि इसमें फोटो संथेटिक और कीमिकल सबस्टांस का ये डिग्रेटिसन करके उससे जो एनर्जी कुड़ी होती उससे अपना जिवना घरवा कर सकते हैं और सेजीवन ये सिपैसिस पर में बहुता है और उसके साथ ये अपना अफगटक डीकम्पोदर होते हैं जो अपटका रहे आसानी से खरती तो इनका जो पॉस्ट्ण है वो पिलिवेंट्र प्रकार का होता है स्वेंपोशी और पिसंपोशी ने ये अट्रोप्स है वोट औ लेंगे जनल भी दर्शाथ है और लेंगे जनल उखता है तो इसमें संयुमन विली के द्वारा लेंगे जनल देखा गया है जब्सक्राइब आपस में दूसरे जाकर के आती है और जो उनका आनवांशिक जो पतार्थ होता हो एक दूसरे का एक्षेंज होता रहता है यानी क्रोमेसोमल मेत्रिल एक्षेंज इच अथर लेंगे वडिश जो पादव प्रहां लेंगे भी अनेखो प्रगारती खतरना प्रोगत्तपन करते हैं इस बैक्टिरिया आल्सो प्रोड्यूज वेरियस डेंजरस डिजीज इन हुमन बींग्स अनिमल्स एंड प्लांट्स अच्छा एक खुलेरा प्रॉम विप्रियो फॉलेरी जो है जाज होता है विप्रियो को रहे होता है निमोनिया इस्ट्रेप्टोपोकस्ट निमोनी की अब्लांट की बात करें को सिट्रस केंकर निपू में एक प्रकार का घरा लोग बोलते हैं वह भी जीवानों के द्वारा होता है और उसका नाम है अपना जैन्थ्मोनासर स्ट्राई में इन्थमोनासर में निपूमें गर्योगत पंड़रा पन्रता है तो यह लावी खतरना करना को बोती ही खड़ है अपना ब्रीज़ी नें दी सायनो जीवान या नील अरित सेवा इनके क्या क्रेक्टर होती है ते आर फिला मेंटेस इनी सलूलर माइक्रो ऑर्गोनेजम फांड इन आल टाइप्स ऑफ एक्वेटिक हैंड़ यह ने होती हैं और सभी प्रकार चली आवासम में पायजाते जैसे स्वक्षे जल है लबणी जल है और प्रदूशी जल में यह काफ़ी प्लते-पूर्ते रहते हैं कि यह तंतु में सेवार हैं वो हमेशा एक पॉलोनी बना कर रहते हैं और इनमें एक विशेस प्रकार की कुशिका पाई जाती है जैसे मान के चलिए एक कुशिका है और इसके चारों तरफ यह अधर से कि लामेंटस था है इसका नाम पर नॉस्टोक है तो नॉस्टोक में यह क्या है इसके सब्सक्राइप सब्सक्राइब प्रजेट इन नॉस्टोक एनमीदा कि इस प्रकार की जो कुश्का होती है तरतुमें सेवाल उसको अपन हेट्रोसिस्ट बोलते हैं और यह क्या करते हैं जो वाइमने नाइट्रोजन है उसको नाइट्रेट में करके अपने प्लांट को यह प्रवाइड भी करा देते हैं समयले क्वर में पाया जाते हैं तो और चारोग को कि जल में रहते हैं तो इनके चारोग एक सलीश मी आवरण पाया जाता है जो इनको सब्सक्राइब करने से रोपता है तो दा फिलमेंटर से एल्ला नॉस्टोक एनलमीना पर बेंगे फौर को कि यह रूवार में नाइटर्ण को फिलमेंटर घ्री जो गया जाते हैं पुलेटर उनको ए फ्लांटर नाइट्रिय इनके ने टार्ते हैं इनको इंड त्युक्तर सटेके मैं को इक्वाइड टो इनको ग्ना पारेंटन साइनो बैक्टिरिया के नाम से जाना जाता है और राफ स्टेपना माइको प्लाजमा की करें तो दे आर अब तक जात सभी जीवानों में सबसे छोटी जीवित जीवर माइको प्लाजमा होते हैं इनमें उशी का भिती नहीं पाई जाती दे जूनाट पंटेर शेलवाल और यह ऑक्सिजन के विना भी आसानी से जीवित रह सकते हैं इनके द्वारा अनेकों प्रकार के रोब उत्पन किये जाती हैं देखने में तो माइको प्लाजमा बहुत सरल्स और पातिम जीव हैं लेकिन यह पसुओं में गायर मेंसमान के चलिए निमूनिया डिजीज प्रोडूस करते हैं और हैं प्रिंजर और हैं प्रिंजर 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 में चोटी पती रोग भी माइको प्लाजमा के तवारा उत्पनिक दिया जाता हैं और इनकी जो सरचना होती हैं वो समय समय पर पदलती रहती हैं अल्हिंग के चींड्य के मलान छेपी आत्यका मेंच में और कहले दो एक आड़ में हैं और के सबस्टे जाते होती है। उस्टेब्सकार अज़ोगे को सब्सक्रियो करता है कि मैंब्लाद की प्लान्वाम गृता जो एत्सक्ते फ Such a कि आणे पाधब जगत का जो कर रहा जाता है क्योंकि इतने का रूप बाहर बाहर, बदलता रहता है तो अपने जो जगत लोनिया है उसमें आपने चारों जीवानों का बड़न किया है यूबैक्टिरिया आर्किवेक्टिरिया और पाइकोप प्लाज कि कल हम आपको प्रोटिश्टा के बारे में प्रिजेल से समझ जाएंगे वाज कुछ पूतना आप यह समझने का प्लाज करेंगे तिक्यू